आप लोग देखते होंगे कि हर साल तेरह फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है। और आप लोगों ने इस तरह का रेडियो देखा भी होगा, पुराने समय का है रेडियो। और आप देखेंगे कि फिर इस तरह का रेडियो आया करता था। और एक आपने देखा होगा कि घुमाने वाला रेडियो आया करता था, एक बटन लगा रहता था, उससे आप लोग एक तरह से एफएम सेलेक्ट करते थे। और आज के समय में आप देखिए कीपैड, कीबोर्ड यानी कि कीपैड फ़ोन होगा आप लोगों के पास और स्मार्टफोन भी आप लोगों के पास होगा, उसमें भी आप लोगों को एफएम का फंक्शन देखने को मिलेगा और उससे भी आप लोग एफएम सुनते रहते हैं, रेडियो सुनते रहते हैं। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, खासकर आप देखिए कि आप सिविल सर्विस की UPSC की बात कर रहा हूँ या स्टेट PCS की, और वन डे एग्जाम भी तमाम होते रहते हैं। सेंट्रल लेवल पर आप देखते हैं SSC, Bank, Railway, इस तरह के अनेकों एग्जाम होते हैं। और राज्यों में भी स्टेट लेवल पर शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, पुलिस कांस्टेबल, दरोगा, पटवारी, इस तरह के अनेकों एग्जाम होते हैं। इन सब में आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं करंट अफेयर्स से। और करंट अफेयर्स के लिए आप लोगों से कहा जाता है कि जो रेडियो पर खबरें आती हैं ना, जो शाम के टाइम रात में जो डिस्कस होती रहती खबरें, उन्हें जरूर सुना करिएगा। ऑल इंडिया रेडियो जरूर सुना करिएगा, डायरेक्ट ही उन, उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो आज की इस क्लास में हम लोग रेडियो दिवस यानी कि world radio day के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। और इस तरह के टॉपिक के बारे में एक सामान्य समझ आपके पास होना चाहिए, आप लोगों को इसके बारे में मालूम होना चाहिए। देखिए, ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और पृथ्वी में आप देखते हैं कि एशिया में ये हमारा प्यारा भारत आप लोगों को देखने को मिलेगा। सबसे पहले तो आपके एग्जाम में यही क्वेश्चंस पूछ लेगा कि विश्व रेडियो दिवस यानी कि world radio day कब मनाया जाता है, तो ये तेरह फरवरी को मनाया जाता है। कब? तेरह फरवरी को। और यह दिवस क्यों मनाया जाता है, ये भी तो सवाल आता है। तो आप देखेंगे कि रेडियो के महत्व के बारे में आम जनता और समाचार माध्यमों में जागरूकता बढ़ाने और रेडियो के जरिए सूचना उपलब्ध कराने के लिए नीति निर्माताओं को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से मनाया जाता है। कोई दिवस मनाया जाता है तो उसका उद्देश्य तो रहता है लोगों को जागरूक करना और एक तरह से आप देखिए उसके प्रति लोग जागरूक हों, समझें, समझ रखें। और आपने देखा होगा कि अधिकतर जो योजनाएं होती हैं, सरकार के जो फैसले होते हैं, सरकार को अपनी बात जनता तक पहुंचानी होती है, तो सबसे पहले रेडियो को माध्यम बनाया जाता है। आप देखिए हमारे प्रधानमंत्री साहब ने जब मन की बात करनी शुरू कर, की थी तो सबसे पहले उन्होंने रेडियो को ही अपना माध्यम चुना था। और यह दिवस दुनिया भर के लोगों के जीवन को प्रभावित करने और उन्हें परस्पर जोड़ने की रेडियो की अद्भुत क्षमता की क्षमता को याद करने का अवसर भी प्रदान करता है। और भारत में आपको मालूम है सत्ताईस भाषाओं में रेडियो का प्रसारण होता है, ये आप लोग जान लीजिएगा।
अब एक सवाल और होता है कि ये कब शुरू हुआ था, कब मनाना शुरू किया गया था। तो स्पेन रेडियो एकेडमी ने 2010 में पहली बार इस दिवस को मनाने का प्रस्ताव रखा था और इसके बाद 2011 में यूनेस्को की महासभा के 36वें सत्र में 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस घोषित किया गया था। और यहाँ 2011 की बात हो रही है और यहाँ यूनेस्को की भी बात हो रही है। और यूनेस्को की जब हम लोग बात करते हैं और इस तरह के संगठनों की बात करते हैं तो आप पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए अपने एग्जाम के, हर साल इस तरह के संगठनों से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यूनेस्को यानी कि संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन, ये संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है जिसका उद्देश्य शिक्षा, कला और विज्ञान संस्कृति में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से विश्व शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना है। और 16 नवंबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और आप देखेंगे इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में आप लोगों को देखने को मिलेगा। 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस के तौर पर यूनेस्को की घोषणा को संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने चौबीस जनवरी, चौदह जनवरी 2013 को मंजूरी प्रदान की थी। और इसके लिए 13 फरवरी की तारीख रखने का विशेष कारण यह भी है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के अपने यूएन रेडियो की स्थापना 13 फरवरी 1946 को हुई थी और तब से आप देखेंगे कि 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाना शुरू हो गया था। संयुक्त राष्ट्र की अगर हम लोग बात करें तो यूएन की बात हो रही है, यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही है। यह भी आप देखते हैं कि एक अंतर सरकारी संगठन है और जिसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखना है। और इसकी स्थापना आप देखेंगे कि कब हुई थी, इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। और आप देखिए न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। विश्व रेडियो दिवस के 10वीं वर्षगांठ और रेडियो के 110 साल होने पर यूनेस्को द्वारा समस्त रेडियो स्टेशन को यह दिवस मनाने का आह्वान किया था। और देखिए अगर हम लोग इस साल की थीम की बात करें, यानी कि इस साल की अगर हम लोग थीम देखें यानी कि विषय देखें, क्योंकि आप देखते हैं कई बार पूछ लेता है क्वेश्चंस कि विश्व रेडियो दिवस की इस साल की थीम क्या रखी गई है, विषय क्या रखा गया है। विषय, विषय रखा गया है रेडियो और शांति, रेडियो और शांति, ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसमें सूचना प्रौद्योगिकी के इस नए दौर में भी रेडियो का महत्व है। दूरस्थ और दुर्गम इलाकों में स्थित लोगों के मनोरंजन और सूचनाओं के प्रसारण हेतु और स्थानीय और क्षेत्रीय मुद्दों के संदर्भ में जागरूकता को बढ़ाने हेतु और स्थानीय संस्कृति के प्रोत्साहन और विकास हेतु आपातकालीन परिस्थितियों में त्वरित सूचनाओं के संप्रेषण हेतु, आपातकालीन परिस्थितियों में लोगों को आपदाओं या आपदाओं या अन्य जोखिमों के प्रति तैयारी को निर्देशित करने हेतु। आप देखिए हमारे देश में जब 1975 में इमरजेंसी लगाई गई तो लोगों के पास फोन नहीं था, लेकिन आप देखिए रेडियो के जरिए ही लोगों को मालूम चला था कि देश में राष्ट्रीय आपातकाल लग चुका है।
और अभी भी आप देखिए गांव की तरफ आप लोग जाइए, कई लोगों के पास इस तरह के आप लोगों को रेडियो देखने को अभी भी मिल जाते हैं। क्या मिल जाते हैं? रेडियो अभी भी देखने को मिल जाते हैं। भारत में अगर हम लोग रेडियो की बात करें तो भारत में रेडियो प्रसारण की पहली शुरुआत जून 1923 में रेडियो क्लब मुंबई द्वारा हुई थी, लेकिन इंडियन ब्रॉडकास्ट कंपनी के तहत देश के पहले रेडियो स्टेशन के रूप में बॉम्बे स्टेशन तब अस्तित्व में आया था जब 23 जुलाई 1927 को वायसराय लॉर्ड इरविन ने इसका उद्घाटन किया था। ये डेटें आप लोग जरूर याद रखिएगा। लेकिन 8 जून 1936 को इंडियन स्टेट ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज को ऑल इंडिया रेडियो का नाम दे दिया गया और जिस नाम से अब तक आज तक ये प्रचलित है। और एक और बात याद रखिएगा, 1936 में इंपीरियल रेडियो ऑफ इंडिया के रूप में शुरुआत हुई थी। बाद में आप देखते हैं कि 1947 में ऑल इंडिया रेडियो कर दिया गया था इसका नाम। फिर आप देखिए आज़ादी के बाद आप सभी को मालूम होगा कि 15 अगस्त 1947 को हम लोग आज़ाद हुए थे। फिर उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम आकाशवाणी कर दिया गया था और अभी भी इसका नाम आकाशवाणी आप लोग देखते हैं। और इसका अगर ध्येय वाक्य देखें ना तो बहुजन हिताय बहुजन सुखाय सुखाय इसका क्या है, ध्येय वाक्य है। हमारे देश में तकनीकी रूप से तीन प्रकार के रेडियो प्रसारण केंद्र काम कर रहे हैं और मीडियम वेव, शॉर्ट वेव और एम एम प्रसारण केंद्र। इन प्रसारणों की तरंगों की फ्रिक्वेंसी अलग-अलग होती है और वर्तमान समय में इंटरनेट रेडियो या डिजिटल रेडियो का भी प्रचलन काफ़ी तेजी से बढ़ रहा है। और आपको बता दूं कि उदारीकरण के बाद निजी रेडियो चैनलों की संख्या में काफ़ी तेजी से वृद्धि भी हुई है और इसके साथ भारत, साथ भारत में सामुदायिक रेडियो का विकास भी हो रहा है। और आज आप देखें भारत में लगभग 180 से अधिक सामुदायिक रेडियो स्टेशन देखने को मिलेंगे, जो आप लोग देखेंगे कि स्थानीय भाषाओं में भी देखने को मिलते हैं। बुंदेलखंडी, गढ़वाली, अवधी, संथाली जैसी भाषाओं में प्रसारित होते हैं। और याद रहे इन स्थानीय भाषाओं को आमतौर पर टेलीविजन पर बहुत कम या कोई या कोई स्थान नहीं मिल नहीं पा पाता है और जो आप देखते हैं रेडियो के जरिए मिल जाता है, तो ये भी अच्छी बात है। और आप देखेंगे कि अगर रेडियो पर इस तरह के कार्यक्रम स्थानीय भाषा में होते हैं तो लोग आसानी से समझ पाते हैं। अब आप देखिए बुंदेलखंड के क्षेत्र में आप लोग जाएंगे, वहाँ अगर आप लोग इंग्लिश बोलने लग जाएंगे या शुद्ध हिंदी बोलने लग जाएंगे, लोगों को कम समझ में आएगा। और अगर आप लोग बुंदेलखंडी में बात करेंगे, अपनी बातों को बुंदेलखंडी में रखेंगे, तो वहाँ के लोग बेहतर आपसे कनेक्ट कर पाएंगे, जुड़ पाएंगे, समझ पाएंगे। इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा, सुना होगा, इतिहास में पढ़ा भी होगा कि हमारे जो भी धर्मगुरु होते थे वो अपनी भाषा, स्थानीय भाषा में अपनी बातें रखते थे। अब देखिए बौद्ध महावीर स्वामी को आप लोग देखिए, वो जहाँ भी अपने प्रवचन बातें कहने के लिए जाते थे वो वहाँ की स्थानीय भाषा चुनते थे, तो उनसे लोग बहुत अच्छे से कनेक्ट भी हो पाते थे, समझ भी पाते थे उन्हें। तो ये कहानी हो जाती है रेडियो दिवस की, विश्व रेडियो दिवस की। और इतनी जानकारी आप लोगों के लिए पर्याप्त है। और अगर क्वेश्चन इस टॉपिक से बनेगा तो आप लोग मुझे लगता है कि आसानी से उसका आंसर भी दे लेंगे, ठीक है।